नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं Mukesh Jani. हमारे जीवन में जितनी भी घटनाएं बनती है, हम सुखी होते हैं, खुश रहते हैं, दुखी होते हैं, निराश रहते हैं, सभी के पीछे कहीं ना कहीं हमारे मन का बड़ा योगदान रहता है। हमारा जीवन कैसा है, हम कितनी सफलता प्राप्त कर सकते हैं जीवन में, मन का बहुत बड़ा योगदान है। एक बार मन को आप एकाग्र करना सीख जाए, मन बहुत चंचल है, बंदर के बच्चे जितना चंचल है, कभी उधर कभी यहाँ कभी वहाँ भागता फिरता रहता है। दोस्तों, अगर मन को शांत करना सीख ले, मन को एकाग्र करना सीख ले, हर सेकंड पे मन में तरंगे उठती ही रहती है। हमारे विचारों के, हमारी सोच की तरंगे उठती ही रहती है। वो तरंगों को शांत करना है। अगर ये प्रयोग में आप सफल हो जाते हैं, मन को एकाग्र कर सकते हैं, दोस्तों, दुनिया की, संसार की कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आप पा न सको, जो आपको मिल ना सके। दोस्तों, एक छोटा प्रयोग शेयर करता हूँ, मन को शांत कैसे रखें, मन को एकाग्र कैसे रखें। बहुत मुश्किल काम है मन को शांत करना, मन को एकाग्र करना बहुत मुश्किल है। घर के अंदर कोई ऐसे स्थान पे जहां आपको कोई डिस्टर्ब ना करे, आपको कोई टोके नहीं, वैसी जगह पे न दिया जलाना है, न धूप बत्ती करनी है, न मंत्र बोलना है, कुछ नहीं करना है। दीवार के ऊपर ओम ओम लिखे, ओम दीवार के ऊपर पेन से छोटा ओम लिखे, एकदम बारीक ओम। आसन के ऊपर बैठे, कुर्सी के ऊपर बैठे, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
अब बिना पलक झपके आप ओम को देखें, मन ही मन आप ओम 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 बोलते रहे। सुबह में स्नान करने के बाद आप ये प्रयोग करें, आपका मन भागेगा, इधर भागेगा, उधर भागेगा, वहाँ दौड़ेगा, वहाँ दौड़ेगा। कभी आप जहाँ नौकरी करते हैं आपके व्यवसाय के स्थल पे जाएगा, कभी आपको पीछे ले जाएगा। आप जब कॉलेज में पढ़ते थे वो कॉलेज पे ले जाएगा। आपका तन यहाँ होगा, मन भागता रहेगा। पकड़ने की कोशिश ना करें, मन को पकड़ने की कोशिश ना करें, देखते रहे, थकने दे उनको। इधर उधर भागते रहेगा मगर थकने दे, पकड़े मत। आप सिर्फ ओम को देखते रहे, ओम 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 बोलते रहे, मन ही मन। पलक झपकनी नहीं है, जितनी देर रख सके उतनी देर, आधी सेकंड, एक सेकंड, बाद में प्रैक्टिस होती जाएगी आपको। बिना पलक झपके आप ओम को देखते रहे, एक मिनट, डेढ़ मिनट, जैसे जैसे प्रैक्टिस होती जाएगी मन पे आपका कंट्रोल, काबू होता जाएगा। धीरे धीरे आप मन को एकाग्र करना सीख लेंगे। प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, हर दिन करनी पड़ेगी। दोस्तों, अगर मन एकाग्र हो गया, आपका जागृत मन एकाग्र हो गया, चेतन मन एकाग्र हो गया, तो कोई भी मैसेज, कोई भी संदेश जो आपको चाहिए, जो आपकी इच्छा है, वो आपके अवचेतन मन को अवश्य दे सकते हैं। जागृत मन को शांत करने के बाद आपके अवचेतन मन को कोई भी मैसेज दे सकते हैं, कोई भी संदेश दे सकते हैं। और आपको जो जीवन में चाहिए वो आप अवश्य प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो Part 1 है। दो तीन दिन के बाद एक ही वीडियो में सभी बातें बताते जाऊँ तो वीडियो लंबे हो जाते हैं। Part 2 लाऊंगा। मगर दोस्तों, आप ये प्रयोग चालू करते हैं।
बिना पलक झपके जितनी देर देख सकते हैं उतनी देर। कमेंट बॉक्स में ना पूछना कौन सी पेन से लिखे, लाल पेन से लिखे, कोई भी पेन से लिखे, ओम लिखना है। दोस्तों, उपाय आप ठीक से समझ गए होंगे। सभी भाई बहनों का धन्यवाद। वंदे मातरम।